नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि high vibration kya hota hai और हमेशा high vibration me kaise रहा जाता है। इसे जानने के लिए सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि वाइब्रेशन एक्चुअल में क्या है। दुनिया की हर एक चीज़ वाइब्रेशन है, या दूसरे शब्दों में कहें तो हम इसे एनर्जी भी कहते हैं। आप भी वाइब्रेशन हो, आपके अराउंड जितने पर्सन हैं वो भी वाइब्रेशन है, और इस दुनिया की जितनी चीज़ें हैं, चाहे लिविंग हो चाहे नॉन लिविंग हो, हर एक चीज़ वाइब्रेशन है और हर एक वाइब्रेशन को कंट्रोल करता है law of attraction. और हर वाइब्रेशन की एक अपनी फ्रीक्वेंसी है और वो फ्रीक्वेंसी बनती है आपके थॉट्स से, और आपके थॉट्स आपकी फीलिंग्स जिस तरीके की होती है आप उसी वाइब्रेशन में कहलाए जाते हो। और जिस तरह के थॉट्स और फीलिंग्स में आप रहते हो उसके इक्विवेलेंट जो भी वाइब्रेशन आपसे जुड़ती है वो आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट होती है। मतलब सिंपल है कि जो भी चीज़ें अट्रैक्ट होती है आपके थॉट से अट्रैक्ट होती है, क्योंकि थॉट एक वाइब्रेशन है और आप जिस वाइब्रेशन पे अपने थॉट्स को रखते हो उस चीज़ों को अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट कर लेते हो। अब फीलिंग्स में तो देखोगे तो कई तरह की फीलिंग्स है या कई तरह की थॉट वाइब्रेशंस है, लेकिन अगर इसको सिंप्लीफाई करके देखा जाए तो पॉजिटिव वाइब्रेशन एक साइड है और दूसरी साइड नेगेटिव वाइब्रेशन है, या जिसको आप बोल सकते हो एक साइड high vibration है तो दूसरी साइड लो वाइब्रेशंस है। हाई वाइब्रेशंस की जो फीलिंग्स होती है अब उसको आप देख सकते हो gratitude, appreciation, joy, love, belief, positive expectations, इसे हाई वाइब्रेशंस कह सकते हैं। वहीं दूसरे अपोजिट साइड अगर आप देखोगे तो anger, frustration, jealousy, stress, anxiety, depression, ये सारे जो थॉट्स और फीलिंग्स है ये नेगेटिव वाइब्रेशंस या फिर लो वाइब्रेशंस में कहा जाता है इन्हें। अब इन फीलिंग्स में चाहे नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, आपका माइंड जिस तरह की थॉट्स और फीलिंग्स में ज़्यादा वाइब्रेट करता है उस तरह की चीज़ें आपकी लाइफ में ज़्यादा मैनिफेस्ट होती हैं। अगर आप ओवरऑल अपने आप को देखो, आप लाइफ में अगर बहुत नेगेटिव पर्सन हो तो आपकी लाइफ में मोस्टली चीज़ें नेगेटिव ही मैनिफेस्ट होंगी। वहीं अपोजिट अगर आप बहुत अच्छे मूड वाले इंसान हो या आप हमेशा पॉजिटिव सोचते हो, खुश रहना पसंद करते हो, तो ऐसे टाइम में आपकी लाइफ में जो चीज़ें मैनिफेस्ट होंगी वो नेचुरली पॉजिटिव होंगी। और यहीं पर अगर आप हाई वाइब्रेशंस या लो वाइब्रेशंस की तरफ देखो तो ये नहीं कहा जा सकता कि high vibration में रहने वाला ही पर्सन अलाइनमेंट में है और लो वाइब्रेशन वाला पर्सन रेजिस्टेंस में है। ये उसकी डायरेक्शन देखकर बताया जा सकता है कि वो किस जगह पे मूव कर रहा है। कहाँ आप स्टैंड करते हो वो इंपॉर्टेंट नहीं है, कहाँ आप जा रहे हो वो इंपॉर्टेंट है। हो सकता है इस वक्त आप डिप्रेशन में हो, लेकिन आपकी वाइब्रेशन इतनी स्ट्रांग है कि आप उस डिप्रेशन में से निकलने के लिए पूरी तरह से तैयार हो, आप उसको बीट करने के लिए तैयार हो, आप हिम्मत नहीं हार रहे हो। तो ऐसे टाइम में आप हो भले रेजिस्टेंस में, लेकिन आप जा रहे हो अलाइनमेंट की तरफ, यानी आप हो लो वाइब्रेशंस में लेकिन जा रहे हो हाई वाइब्रेशंस की तरफ। तो भले ही आप रेजिस्टेंस में हो लेकिन स्टिल आपको कहा जाएगा कि आप हायर वाइब्रेशन की तरफ हो और आपकी लाइफ में वो बेटरमेंट आएगा। लेकिन वहीं अगर देखा जाए कि कोई दूसरा पर्सन है, उसकी लाइफ में सब कुछ अच्छा है या वो खुश भी है, उसकी लाइफ में ग्रैटिट्यूड भी है, लेकिन धीरे धीरे वो देख रहा है कि वो चीज़ें उसकी लाइफ में से कम होती जा रही है और कंप्लेंट्स बढ़ती जा रही है, तो ऐसे टाइम में वो पर्सन अच्छी वाइब्रेशंस में तो है लेकिन उसको अलाइनमेंट में नहीं कहा जा सकता, क्योंकि वापस वो रिवर्स नेगेटिव की तरफ ही जा रहा है। तो बस ये समझना होता है आपको, क्योंकि मैनिफेस्टेशंस चाहे जितनी भी हो वो एक एक करके तो पूरी हो ही जाएंगी।
लेकिन ओवरऑल उसके अलावा अपनी लाइफ को अगर आप देखो तो दिन के 24 घंटे होते हैं। अब पूरे 24 घंटे में आप हमेशा अपनी डिज़ायर के बारे में तो नहीं सोचोगे। आपको जो चीज़ अपने अराउंड नज़र जाएगी, जिस चीज़ पे आपकी नज़र जाएगी, उस चीज़ से रिलेटेड आपके माइंड में थॉट्स एक्टिवेट होंगे और हर एक थॉट आपको ये बताएगा कि या तो आप वाइब्रेशनली अलाइनमेंट की तरफ या हायर वाइब्रेशन की तरफ जा रहे हो, या तो आप लोअर वाइब्रेशन रेजिस्टेंस की तरफ जा रहे हो। अब यहाँ पर यह देखा जाए तो ये बिल्कुल भी मैटर नहीं करता कि आप हमेशा हायर वाइब्रेशंस में रहो, क्योंकि ये देखा जाए तो पूरी तरह से पॉसिबल भी नहीं होता और होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि लाइफ में हर तरह की सिचुएशंस आती हैं और हर वक्त आप हमेशा खुशी रहो, हमेशा आप high vibration में ही रहो, ये पॉसिबल नहीं होता। या बोल दो एक बार को पॉसिबल हो भी, लेकिन ज़रूरी तो बिल्कुल भी नहीं होता। ये एक तरीके से आप मान सकते हो कि फ्लॉड प्रीमाइस है, या मोस्टली आपका मन ये मानता है कि आपको वह हमेशा हायर वाइब्रेशन में ही रहना चाहिए मैनिफेस्टेशन करने के लिए, जबकि ये ज़रूरी नहीं है। आप चाहे जहाँ भी हो, जिस भी वाइब्रेशन में हो, आपको जस्ट अपने पॉइंट को देखना है कि आप किस तरफ फॉरवर्ड कर रहे हो, किस तरह आप बढ़ रहे हो। अगर नेगेटिव की तरफ आप बढ़ रहे हो तो आपको रिवर्स करके वापस से पॉजिटिव की तरफ बढ़ना है। अगर आप पॉजिटिव की तरफ बढ़ रहे हो ऑलरेडी तो उसमें कंटिन्यू रहना है, और बाकी वो इमोशंस में जो अप डाउन्स आते हैं वो आते रहेंगे। अब जब इस तरीके से आप अपनी लाइफ को देखते हो तो आधी से ज़्यादा प्रॉब्लम्स तो वैसे सॉल्व हो जाती हैं। फिर आप समझने लगते हो कि कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि आपको किसी चीज़ को मैनिफेस्ट करना है तो उसके बारे में हमेशा पॉजिटिव ही सोचते रहो। ये भी सच है कि आप उसमें नेगेटिव सोचते हुए उसको मैनिफेस्ट नहीं कर सकते, लेकिन पॉजिटिव सोचने का ये मतलब नहीं है कि एक पल के लिए भी आपके मन में उसके बारे में नेगेटिव विचार ना आए। बस बात वही आ जाती है कि फोकस किस तरफ ज़्यादा है। नेगेटिव की तरफ भी फोकस रहेगा, पॉजिटिव की तरफ भी फोकस रहेगा। फोकस आपको पॉजिटिव की तरफ ज़्यादा रखना है और इसी के लिए law of attraction के सारे प्रोसेसेस होते हैं। अब टेक्निक्स को मैं इसीलिए नहीं उतना कहता करने के लिए, क्योंकि टेक्निक्स होती ही कुछ दिनों की है। जैसे ट्रिपल फाइव टेक्निक है तो आप उसे सिर्फ 5 दिन करोगे, उसके अलावा आपको करने की इच्छा भी नहीं होगी, ना ही उसको किया जाता है। अब 5 दिन में आपका माइंड इतना शिफ्ट नहीं लेता। आप ऑलरेडी एक बहुत अच्छी वाइब्रेशन में हो और अपनी मैनिफेस्टेशन को बूस्ट करना चाहते हो, फास्ट करना चाहते हो, ऐसे में आप चाहो तो ट्रिपल फाइव का यूज़ कर भी सकते हो। लेकिन अगर आप अपनी लाइफ में देख रहे हो कि आप नेगेटिव वाइब्रेशन में हो और उसी की तरफ और ज़्यादा बढ़ते जा रहे हो और उसको शिफ्ट करने के लिए आप ट्रिपल फाइव टेक्निक का यूज़ कर रहे हो, तो इतनी जल्दी वो चीज़ हो नहीं पाएगी। अगर होगी भी तो बहुत जल्दी रिवर्स भी हो जाएगी। इस जगह पर कंसिस्टेंसी ज़्यादा मैटर करती है कि माइंड हमेशा ही कुछ ना कुछ सोच रहा है तो उसके थॉट्स या तो उसको हायर वाइब्रेशन की तरफ या अलाइनमेंट की तरफ लेकर जा रहे हैं या रेजिस्टेंस की तरफ लेकर जा रहे हैं। तो जब हर वक्त आपका मन कुछ ना कुछ सोच रहा है तो आपको ऐसी प्रैक्टिस को भी हर वक्त करते रहना चाहिए जो आपको एक अच्छी वाइब्रेशन में रखे, यानी एक ऐसे मोमेंटम में रखे जहाँ पर आप फॉरवर्ड जा रहे हो एक हायर वाइब्रेशन की तरफ या एक अलाइनमेंट की तरफ। क्योंकि वाइब्रेशंस में अप डाउन्स तो होंगे, आप चाहो ना चाहो, क्योंकि ये फिजिकल रियलिटी या थ्री डी जिसको हम बोलते हैं, थ्री डी है ही ऐसा कि करंट रियलिटी पे आपका ध्यान जाता ही है और जो चीज़ आपको पसंद नहीं आती आपको बुरी लगती ही है। लेकिन चॉइस हमारे पास हमेशा होती है कि हम किस चीज़ पे फोकस्ड रहना चाहते हैं। हम चाहे तो अपना ध्यान उस चीज़ से हटा सकते हैं, लेकिन ध्यान जाता है।
कोई बुरी चीज़ होती है तो ध्यान जाता है। अब ध्यान हम अपनी मर्ज़ी से चाहे तो उसी चीज़ में लगा कर भी रख सकते हैं, उस चीज़ से हटा भी सकते हैं। तो यही चीज़ आपको समझनी होती है कि ध्यान सिर्फ उन्हीं चीज़ों पे लगाना है जो आप अपनी लाइफ में अपनी रियलिटी बनते देखना चाहते हो। उन चीज़ों पे ध्यान नहीं रखना है जो आप अपनी लाइफ में रियलिटी बनते नहीं देखना चाहते हो। क्योंकि जैसा अब्राहम की लैंग्वेज में अगर आप सिंपल समझो तो अब्राहम कहती है कि आपको हमेशा वो मिलता है जो आप सोचते रहते हो, भले ही वो चीज़ आपको चाहिए हो या नहीं चाहिए हो। जैसा मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में कहा था कि दुनिया की हर एक चीज़ वाइब्रेशन है और हर एक वाइब्रेशन को कंट्रोल करता है law of attraction. और आपके थॉट्स भी एक वाइब्रेशन है। आप जिस थॉट को कंटिन्यूसली क्रिएट करते रहते हो उस वाइब्रेशन से आप मैच हो जाते हो और उससे मिलती जुलती चीज़ें आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट हो जाती हैं। अब ओवरऑल डिपेंड करता है कि आप किस तरीके की फीलिंग्स में ज़्यादा रहते हो। जिस तरह की लाइफ या जिस तरह के थॉट्स और फीलिंग्स आप चूज़ करोगे उस तरह की आपकी लाइफ बिल्कुल बनती जाएगी, हंड्रेड परसेंट बनती जाएगी। और अगर कोई चीज़ आप अपनी लाइफ में नहीं एक्सपीरियंस करना चाहते तो अब्राहम कहती है कि उस बारे में बात ही मत करो, ना अच्छी ना बुरी। क्योंकि अगर आप उस बारे में बात करते हो, उस पर अपना थॉट देते हो, तो इसका मतलब है कि आप उस चीज़ को अपनी लाइफ में इनविटेशन दे रहे हो कि आओ। और जिस तरीके से आप थॉट्स या फीलिंग्स क्रिएट करते हो उस तरीके से आप उसको इनविटेशन देते हो। जैसे मान लीजिए कि एग्जाम्पल के तौर पे आप स्पेसिफिक पर्सन को मैनिफेस्ट कर रहे हो और आपको खुशी है कि वो पर्सन आपकी लाइफ में आ जाएगा या आने वाला है, या ओवरऑल सिंपली देखो तो उसको लेकर के आपके माइंड में ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स नहीं है, ज़्यादा कंप्लेंट्स नहीं है, तो ऐसे में वो पर्सन आपकी लाइफ में आएगा मैनिफेस्ट होकर आपके अकॉर्डिंग। लेकिन वहीं अगर आप उसको मैनिफेस्ट कर रहे हो और कंप्लेंट्स बहुत ज़्यादा है उस पर्सन से रिलेटेड आपके माइंड में और निकल ही नहीं रही वो कंप्लेंट्स, तो वो पर्सन आपकी लाइफ में तो मैनिफेस्टेड रहेगा, लेकिन इस तरीके से मैनिफेस्टेड रहेगा कि कंप्लेंट्स हमेशा बढ़ती जाएंगी। यानी पर्सन है लेकिन इतनी दूरी पे है, या कुछ ऐसा बिहेव कर रहा है कि आपको बार बार उस बारे में बात करनी पड़ रही है, बार बार उस बारे में कंप्लेन करनी पड़ रही है कि यहाँ ये अच्छा नहीं है, वो अच्छा नहीं है। तो सिंपल देखा जाए तो वाइब्रेशंस इस तरीके से वर्क करती है और ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि आप हमेशा हाई वाइब्रेशंस में रहो। तो ये हाई वाइब्रेशंस वाले जो फ्लॉड प्रीमाइसेस हैं इनमें से आपको निकलना चाहिए और आपको ये समझना चाहिए कि ओवरऑल आपकी अच्छी फीलिंग्स मैटर करती हैं और उससे भी ज़्यादा ये मैटर करता है कि आप किस डायरेक्शन में मूव कर रहे हो। वाइब्रेशंस में हमेशा अप डाउन आपको देखने को मिलेगा, लेकिन आपकी रूटीन में हमेशा ऐसी प्रैक्टिस होनी चाहिए जो आपको हमेशा पॉइंटेड अपवर्ड्स रखे, यानी एक अलाइनमेंट की तरफ आपको हमेशा बढ़ाती रहे। जैसे मेडिटेशन है या पॉजिटिव एस्पेक्ट्स है या ग्रैटिट्यूड है या दुनिया का कोई भी प्रोसेस है जिसको आप लॉन्ग टर्म तक यूज़ कर सकते हो। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको पर्सनल सबलिमिनल या माइंड रिप्रोग्रामिंग ऑडियो बनवाना हो या मुझसे पर्सनल सेशन लेना हो तो उसके लिए आप मेरे मैनेजर अमृत को कांटेक्ट कीजिएगा उनके व्हाट्सएप नंबर पर। उनका व्हाट्सएप नंबर मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। और इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।